शहर में यदि बात करें तो धोखादायक इमारतों के लिए राहत की बात की गई थी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी द्वारा, लेकिन बैनरबाजी शहर में की गई नेताओं द्वारा, लेकिन हादसों में किसी भी तरीके से रुकावट नहीं है। एक और हादसा जो है काला दिन लेके हमारे शहर में आया है। आपको बता दें कि एक हफ्ते के अंदर ये दूसरी घटना है जिसमें जो है धोखादायक इमारत गिरने की जो है खबर सामने आई है। अब इस घटना में जो है कुल चार लोगों ने अपनी जानें गंवाई है। हमारे साथ जमील लेंगरेकर जी मौजूद हैं, जानने की कोशिश करते हैं। कुछ जो सवाल हैं वो आपसे जानना चाहेंगे सर कि आज जो हादसा हुआ उसके बारे में सबसे पहले जानना चाहेंगे, कितने लोगों की जो है कैजुअलिटी हुई है, किस तरीके से जो है यह हादसा हुआ।
कैंप नंबर पाँच में जो मानस टावर नाम की जो इमारत है वो धोखादायक थी। इसको दो बार नोटिस दिया था। उसमें से बहुत सारे फ्लैट खाली थे, लेकिन कुछ लोग अपनी जान जोखिम में डाल के वहाँ पे रह रहे थे। अगर वो इमारत की आप हालत देखेंगे तो कोई भी व्यक्ति ऐसी इमारत में अपनी जान जोखिम में डाल के रह नहीं सकता। अगर हमें पता है हमारी गाड़ी का ब्रेक फेल है तो हम वो गाड़ी चलाएंगे क्या? नहीं चलाएंगे। तो ऐसे वास्तव परिस्थिति रह के भी लोग आ, कुछ चीज़ें सामने रह के भी लोग जान अपने जोखिम में डाल रहे हैं, ये गलत बात है। और ऐसा हादसा होने के बाद तुरंत हमारे फायर ब्रिगेड के व्यक्ति, आपत्ति व्यवस्थापन के अधिकारी और कर्मचारी वहाँ पे पहुँचे, वार्ड ऑफिसर पहुँचे। जैसे मुझे पता चला वैसे मैं भी वहाँ पे घटनास्थल पे गया, तो वहाँ पे राहत और बचाव का कार्य शुरू किया। लेकिन ऊपर के मंजिल का स्लैब नीचे गिरने से वहाँ पे लोग दब गए थे। और ऐसा ये हादसा शहर में बार बार होने की वजह आप सभी को मालूम है कि इमारतें बहुत पुरानी है, तीस साल पुरानी इमारतें, उसका प्रॉपर मेंटेनेंस नहीं किया जाता। सोसाइटी में जो कोऑपरेटिव सोसाइटी होना चाहिए उसका एक मेंटेनेंस का अकाउंट होना चाहिए, ईयरली उसका मेंटेनेंस करना चाहिए। लेकिन आप ऐसी इमारतें देखेंगे तो इमारत के ऊपर बड़े बड़े पेड़ आए हैं, इमारत के जो भी गेट है या जहाँ पे स्टेयरकेस है या जहाँ से ऊपर से पानी बारिश का इमारत के अंदर रिस जाता है तो उसको कोई किसी ने रोका ही नहीं और वहाँ पर स्लैब पूरा बेंड हुआ है। तो ये देखने के बावजूद भी लोग अपनी जान जोखिम में क्यों डालते, ये पहले सवाल पूछना चाहिए। सरकार प्रशासन जो कुछ है अपनी जगह पे अपना काम करता है, लेकिन सर सलामत तो पगड़ी पचास, ये कहावत है। तो हमारी जान सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण है, जीवन से बड़ा कोई नहीं। लेकिन फिर भी हम वो फ्लैट का पोजीशन, ये जो बिल्डिंग है, ये छोड़ना नहीं चाहते। इसके ऊपर लोगों ने सोचना बहुत ज़रूरी है।
सर, एक गौर करने वाली बात यह है कि जिस तरीके से आपने कहा कि प्रशासन अपना कार्य कर देती है, नोटिस दिया जाता है और वहाँ पे कार्रवाई भी की जाती है, बिजली भी काटी जाती है, पाइप की लाइन भी काटी जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये देखने को मिलता है कि कुछ दबाव आता है क्योंकि धोखादायक इमारत है, अगर वहाँ पर आप लोगों ने नोटिस दिया है तो उसे तुरंत खाली कराना चाहिए अपनी कार्रवाई के बाद भी। तो ये जानना चाहेंगे कि नगर पालिका के अधिकारी जो प्रभाग अधिकारी है उनसे कहीं ना कहीं गलतियाँ होती है, या फिर सीधे तौर पे सवाल करना चाहेंगे कि शहर के नेताओं का फ़ोन आता है कि इस इमारत में जो रह रहे हैं वो हमारे वोटर हैं, उन्हें खाली ना कराएं। यदि ये सब चीज़ें हैं तो जो हादसे होते हैं, अगर प्रशासन अपने तरीके से काम करे, खाली करवा दे, तो लोग जो है कहीं ना कहीं बेघर होंगे, लेकिन एक पराया रास्ता निकाल सकती प्रशासन, लेकिन लोगों की जाने नहीं जाएगी। तो क्या नेताओं का प्रेशर रहता है या फिर प्रभाग अधिकारियों की जो है लापरवाही?
अ, मैं इस बात से आपसे सहमत नहीं हूँ, क्योंकि बहुत सारी इमारतें जो है धोखादायक रहने के बावजूद, प्रशासन ने नोटिस देने के बावजूद ऐसी इमारतें हम सील कर देते, उसका पानी और बिजली हम बंद कर देते। फिर भी लोग कुछ सस्ती चीज़ें या सस्ते में वहाँ पे कुछ किराए से मिलता है, या हम उसकी मालिकाना हक, क्योंकि बहुत सारी इलीगल बिल्डिंग है, अगर वो छोड़ देंगे वहाँ पे फ्लैट हमें मिलेगा नहीं, ये सोच के लोग अपना पोजेशन या अपनी ओनरशिप के हिसाब से लोग वो छोड़ने के लिए तैयारी नहीं थी। ऐसे भी कुछ चीज़ें और कुछ चीज़ें ऐसी कि लोगों को पर्याप्त दूसरी जगह नहीं रहती, उनकी जो हालत है वो अच्छी नहीं रहने की वजह से दूसरे जगह पे किराए से भी नहीं रह सकता। ये वास्तव परिस्थिति है, लेकिन इसके लिए हम प्रशासन के अधिकारी या लोगों को हम बोल नहीं सकते कि दबाव के चले हम कुछ करते नहीं। तो हमारे तरफ से हम ऐसी प्रशासन पूरी कोशिश करता है, ऐसी इमारतें खाली करने के बावजूद भी कुछ लोग छुप कर ऐसी चीज़ें या ताला तोड़ के या सील तोड़ के ऐसे बिल्डिंग में रहने की कोशिश करती है, ये वास्तव है।
आखिरी सवाल, मुख्यमंत्री जी ने ऐलान किया था शहर की धोखादायक इमारतों को लेकर राहत का, तो किसी तरीके का सरकारी जो है इसमें इम्प्लीमेंट या जीआर या फिर किसी तरीके का कुछ, ताकि जो है इसके ऊपर काम शुरू किया जाए, या फिर किस तरीके का कोई आह्वान अमल बजावनी, क्योंकि शहर के नेताओं ने तो घोषणा कर दी, बैनर लगा दिए, लेकिन जो है प्रोसेस वो शुरू नहीं हुआ।
जो शासन से जो निर्णय हुआ है वो जो इलीगल इमारतें हैं उसको लीगल बनाने की जो प्रोसीजर है, इसके लिए धोखादायक इमारतों का सवाल एक अलग है अपनी जगह पे, क्योंकि 30 साल पुराने 40 साल पुराने जो इमारतें हैं जो जिसका प्रॉपर मेंटेनेंस नहीं था, इसके वजह से ऐसी इमारतें और धोखादायक हो गई, कुछ अति धोखादायक हो गई। तो ये इमारतें खाली करना बिल्कुल ज़रूरी है, जहाँ से लोगों ने अपना घर वहाँ से बदलना चाहिए, वहाँ पे अपनी जान जोखिम में नहीं डालना चाहिए। और शासन के तरफ से जो अध्यादेश आने वाला है तो वो बिल्कुल आएगा, उसका एक प्रोसीजर रहता, प्रोसीजर फॉलो होने के बाद हमारे पास ऐसी सूचना प्राप्त होंगी। तो एक नेचुरल प्रोसीजर है जिसको लीगल वे से हमने देखना चाहिए, उससे और इस ऐसे हादसों को जोड़ के हमने देखना नहीं चाहिए। ऐसे हादसे जो रहे ये मानव निर्मित हादसे मैन मेड है, जो लोग हमारी गलती की वजह से नहीं हो रही है। तो ये नागरिकों को आह्वान मैं आपके माध्यम से करना चाहता हूँ कि हमारे घर में अगर कोई स्लैब का ऊपर से कोई टुकड़ा नीचे गिरता है तो इसका मतलब है कि हमारे बिल्डिंग बिल्कुल धोखादायक हो रही है। हम हमारे हाथ को या पैर को या हमारे।